मैंने आज आसाम के चीफ मिनिस्टर हेवंत विश्य सर्मा का स्टेटमेंट दिखा है उन्होंने कहा है कि वो हमसे बात करने के लिए तयार है तो मैं सबसे पहले एक बात मुलना चाहता हूं हम भी बात करने के लिए तयार है लेकिन हम कॉंसेटिश्ड सेल्श पिलिए बात करने के लिए तयार हैि मैं अगर आप हमें बुलाएंगे हम हानिंगे हम लोग भूमी पुत्र है कि अगर आप हमें संमान देंगे resistant कि ए तोह हमाएं और अगर आप हमें बुलाएंगे क्योंकि हमें कुछ पोस्ट ओफर करना है तब नहीं तिप्रा मौथा इसके लिए नहीं बना था तिप्रा मौथा Constitutional Solution के लिए बना था तो मेरा response है आप सम्मान से बुलाईए और Constitutional Solution के बारे बात कीजिए हम आमने सामने बैठ कर बात करेंगे लेकिन आपको हमें सम्मान देना पड़ेगा और जो हमारा अधिकार है Constitutional Rights है हमारे जमीन का हमारे Political Rights का हमारे Economic Rights का हमारा भाषा का हमारा समाजपती का आपको वो हमारा बात सुनना पड़ेगा मैं तिप्रा मौथा का Chairman नहीं मैं हानी बुसाबी हूँ हानी बुसा को आप प्यार करोगे हम प्यार से आते हैं हानी बुसा को आप छोड़के तुप्रा में साशन करना चाहते हैं तो आपको आने वाले दिन में कश्ट होगा मैं अपने तिप्रासा Warriors को बोलना चाहता हूँ आपने मुझे भरोसा करके हमें वोट किया और हम आपका भरोसा नहीं तो सकते हैं यह हमारा जो solution है constitutional solution यह सब के लिए होना चाहिए दो तीन लोगों को मंत्री और अच्छा पोस्ट देने के लिए नहीं अगर यह बात में हमारा बात चलेगा तो हम आएंगे और अगर यह आपको करना है तो राइटिंग में होना होगा तो all my warriors, I love you, you have fought with me, you have supported me and I cannot let you down let them call me with dignity, with honor and I shall come let them call us because we are the sun of the soil and we have to be respected in our land and if anyone wants to run Thirupra by ignoring the indigenous population of Thirupra they will not find it very easy to run the state so I have heard what Hemantabishu Sarma has said, the Honorable Chief Minister of Assam but it has to be officially followed and I have to officially be asked to come to discuss not about posts, not about individual seat shepherds but we have to be offered a constitutional solution call us for that and we will come and talk we are after all proud people and we will go with pride and we will not go to Delhi asking for something which was ours and which was taken away from us Dalai No Ham by Kholung Khan